Hello guys, good morning to all. My name is Shivam Tyagi. Welcome to Study Funda. So here is the newspaper analysis for 26 to 29 December. Actually कोई न्यूज़ इतनी खास थी नहीं कि जिसके लिए एक या दो न्यूज़ थी जिसके लिए न्यूज़ बनाना कोई पाँच मिनट का मैं अगर न्यूज़ अपलोड कर लूँ उसके लिए कोई फ़ायदा नहीं है। आज थोड़ी सी न्यूज़ अच्छी थी इसलिए मैंने आज कंपाइल कर दिया, फिर भी आज थोड़ी सी अच्छी न्यूज़ है, आप चेक करिए। आज की पहली न्यूज़ थी hundred percent take first dose of vaccine in Telangana. ऐसे सवाल आ, क्या कहते हैं जो अपना यूपीएससी है वो नहीं पूछता, लेकिन जो cds और जो एनडीए वाले जो afcat वाले बच्चे हैं उनके में मैंने पाए हैं बहुत सारे ऐसे सवाल कि वो पूछता है कि सबसे फर्स्ट वाला बताओ। तो याद रखिएगा जो ऑल इंडिया में ऐसा बोला जा रहा है जो फर्स्ट डोज जो वैक्सीन की है जिसने पूरे स्टेट ने जो ली गई है वो है तेलंगाना। तो याद रखेंगे जो वैक्सीन है, जो वैक्सीन है उसकी फर्स्ट डोज सबसे पहले किसने कंप्लीट करी है, अपनी पूरी पॉपुलेशन को इन्होंने लगा दी है, तो उस स्टेट का नाम आपको याद रखना है तेलंगाना। बस इससे ज्यादा इस न्यूज के लिए कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे चलते हैं। State performance on health indicator. तो अभी क्या हुआ है, अभी रिसेंटली नीति आयोग कौन निकालता है सबसे पहले तो यही सवाल हो जाएगा आपसे। तो नीति आयोग की क्या निकली है, हेल्थ इंडेक्स रिपोर्ट। याद रखेंगे आपसे दो सवाल यहाँ बनते हैं कि हेल्थ इंडेक्स रिपोर्ट कौन निकालता है, तो उसका आंसर हो जाएगा नीति आयोग। सबसे पहले आपको एक चीज ये याद होनी चाहिए, पहला क्वेश्चन तो यही बन गया। दूसरा कि इसमें टॉप कौन कर रहा है, ये सवाल ही पूछता है कि इसमें टॉप कौन कर रहा है, तो याद रखेंगे केरला, लगातार चौथी बार, ये फोर्थ टाइम लगातार ये टॉप करा है इन हेल्थ परफॉर्मेंस। याद रखेंगे ये तो कोई कहने वाली बात नहीं है, भली हेल्थ का मामला आ जाए या भली एजुकेशन का मामला भी आ जाए उसमें भी केरला टॉप पे ही रहता है। एक तो ये सवाल बन जाता है। तीसरा इसमें यह भी पूछ सकता है कि सबसे बॉटम स्टेट कौन है, सबसे बॉटम स्टेट है यूपी, याद रखेंगे उत्तर प्रदेश। ये भी कोई कहने की बात नहीं है, अगर ना आए, अगर आपको आंसर समझ में ना आए किसी में भी, एजुकेशन में सबसे बिलो कौन है या हेल्थ में सबसे बिलो कौन है, तो तीन ही स्टेट है, इनको हम ऐसे बीमारू स्टेट्स भी बोल देते हैं। बीमारू स्टेट्स एक टर्म है जो पहले एडिटोरियल में यूज होता था, बीमारू स्टेट्स। इसमें कौन कौन सी स्टेट आती हैं, जैसे यूपी आता है, बिहार आता है, बिहार आता है, एमपी आता है। ये तीनों स्टेट ऐसी हैं जो लोएस्ट पोजीशन पर रही हैं। तो आपको ये भी मैंने बता दिया सबसे हाईएस्ट कौन रहा है, ये भी मैंने बता दिया सबसे लोएस्ट कौन रहा है, और ये भी बता दिया कि कौन इस रिपोर्ट को निकालता है। ये तीन सवाल तो ये बन गए। चौथा, इसमें देखिए एक टर्म का यूज हुआ है मैटरनल मोर्टेलिटी रेट। तो आपको ये पता होना चाहिए क्या होता है। तो इसमें लिखा है number of maternal death per one lakh live birth, एक लाख बच्चों पे जब किसी की मृत्यु होती है, एक लाख पे एक डेथ, एक लाख पे, याद रखेंगे एक हजार पे नहीं है, एक लाख पे पर डेथ, उसको हम बोलते हैं मैटरनल मोर्टेलिटी रेट। तो उसमें भी सबसे आगे केरला है। और मॉर्टल अंडर मोर्टेलिटी रेट क्या होता है कि number of child death of less than five year per thousand. ये अंडर मोर्टेलिटी रेट क्या होता है, अंडर मोर्टेलिटी या बस मोर्टेलिटी रेट भी बोल देते हैं कि हजार बच्चों पे अगर पांच साल के अंदर कितने बच्चे मर रहे हैं हजार बच्चों के ऊपर, तो उसको हम बोलते हैं मैटरनल मोर्टेलिटी रेट। तो आपको ये दो टर्म भी याद होनी चाहिए, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट जो निकाला जाता है और लाख पे निकाला जाता है, वन लाख पे कितने लोग मर रहे हैं, और जो केवल नॉर्मल जो बच्चों का निकाला जाता है मोर्टेलिटी रेट वो पर थाउजेंड पे निकाला जाता है फॉर फाइव ईयर्स को देखते हुए, मद्देनजर रखते हुए। तो ये दो छोटा छोटा टर्म है, ये भी कभी कभी डिफरेंस आपको पता होना चाहिए, कभी कभी इसमें कंफ्यूजन हो जाता है, जो इससे सवाल बन सकते हैं तो मैंने आपको बता दिया। आगे चलते हैं।
Anti dumping duty on five Chinese goods. तो फाइव चाइनीज गुड पे एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा दी। अब आपने अगर न्यूज़पेपर अगर आप ध्यान से पढ़ते हैं या आप अपने इकोनॉमिक्स अगर आपने ध्यान से पढ़ी है तो उसमें तीन चार टर्म्स का बहुत ज़्यादा रिपीटेडली यूज होता है। जैसे एक तो यही था एंटी डंपिंग ड्यूटी, एक आपने पढ़ा होगा काउंटर वेलिंग ड्यूटी, एक होता है कस्टम ड्यूटी। तो क्या है ये सारी ड्यूटी, इन दोनों सब में डिफरेंस क्या है? तो देखिए मैं आज आपको क्लियरली बता देता हूँ क्यों लगती है, कैसे लगती है। सबसे पहली बात कर लेते हैं कस्टम ड्यूटी की। कस्टम ड्यूटी का कुछ नहीं है, ये तो हर ड्यूटी है कस्टम, जैसे नाम में डिफाइंड है कस्टम। अगर कोई भी सामान आप विदेश से मंगाते हैं या विदेश को भेजते हैं, याद रखिए भले आप इंपोर्ट करते हैं भले आप एक्सपोर्ट करते हैं, any goods and services to any foreign nations, तो उस पर लगती है कस्टम ड्यूटी, कस्टम चार्ज लगता है। ये तो बहुत ईजी है। दूसरा मैं बताता हूं ये क्या होता है काउंटरवेलिंग ड्यूटी जो यहाँ लगी हुई है, वो काउंटरवेलिंग एंटी डंपिंग। सबसे पहले बता देता हूँ एंटी डंपिंग जो यहाँ लग गई है, anti dumping duty. Anti dumping duty क्या होती है, मान के चलिए चाइनीज वाले क्या करते हैं कि चाइना वाले अपना सामान, मान के चलिए चाइना क्या करता है एलईडी, जो एलईडी जो मैन्युफैक्चर करता है चाइना, और वो इंडिया में बेचता है। अब मान के चलिए ये चाइना जो है अपने यहाँ इस एलईडी को पचास रुपए में बेचता है, मैं मान के चल रहा हूँ रफ आइडिया, और वही सेम एलईडी इंडिया में क्या करता है, इंडिया में बेच देता है तीस रुपए की। जबकि इंडिया के जो लोग, जो इंडिया में मैन्युफैक्चर हो रही है एलईडी, जो इंडिया के लोग जो एलईडी बना रहे हैं उसकी रेट यहाँ पे भी पचास रुपए ही है। जो इंडिया के लोग एलईडी इंडिया में बना रहे हैं उसकी रेट पचास रुपए है, लेकिन जो चाइना वाले अपने यहाँ बनाते हैं उसकी रेट तो पचास है, लेकिन वो सेम माल जब वो इंडिया में भेज देते हैं तीस रुपए में, तो उसको बोल देते हैं हम डंप कर रहे हैं अपना सामान। जब कोई भी गुड ये भेजते हैं अपनी एमआरपी को भी घटा के, मतलब उस गुड की एमआरपी तो अपने देश में तो इन्होंने पचास रुपए कर रखी है, लेकिन जब वही सामान वो इंडिया में भेज रहे हैं तो उसको बीस रुपए कम करके भेज रहे हैं। क्यों भेज रहे हैं? ताकि यहाँ कॉम्पिटिशन में आ जाए, क्योंकि यहाँ तो भाई पचास रुपए में चल रही है तो हर इंसान क्या करेगा इंडिया में सस्ती वाली एलईडी लेगा। भाई इस एलईडी की ओरिजिनल कीमत तो पचासी रुपए थी ना, लेकिन ये लोगों ने क्या करा, मतलब मार्केट में इन्होंने डंप करना शुरू कर दिया बहुत ज्यादा। तो इस डंप को रोकने के लिए एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई जाती है। इस पर बीस रुपए की ड्यूटी लगा देगी सरकार। अब बीस रुपए की ड्यूटी लगा देगी सरकार तो क्या होगा, ये भी पचास रुपए की एलईडी बिकने लग जाएगी, तो परफेक्ट इक्विलिब्रियम कंपटीशन हो जाएगा। इसको बोलते हैं हम custom no anti dumping duty. याद रखिए एंटी डंपिंग ड्यूटी को वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो डब्ल्यू टू ए डी ओ है उसने अलाउ कर रखा है। एक चीज तो ये हो गई। और कितने साल तक के लिए हम एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा सकते हैं, ऐसा नहीं है हमेशा के लिए आपने एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा दी, तो याद रखिएगा पांच साल तक के लिए हम किसी भी गुड पे एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा सकते हैं। ये हो गया। दूसरा ये टर्म है काउंटरवेलिंग ड्यूटी। काउंटरवेलिंग ड्यूटी क्या होता है? काउंटरवेलिंग ड्यूटी होता है, ये एक पॉजिटिव टर्म आप कह सकते हैं। जैसे मान के चलिए चाइना वाले क्या करते हैं कि जैसे सेम एलईडी है पचास रुपए की बनती है चाइना में, लेकिन ये क्या करते हैं कि अपने जो वर्कर हैं या जो जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको ये बीस रुपए की सब्सिडी दे देते हैं। जैसे हमारे यहाँ इंडिया में सब्सिडी मिलती है ना फार्मर्स को कि हम बीस रुपए आपको वापस कर देंगे, वहां की गवर्नमेंट कहती है कि आप एलईडी बनाते हो इसलिए हम आपको सब्सिडी दे रहे हैं बीस रुपए की। तो अब क्या हुआ, ये एलईडी तो थी पचास रुपए की, लेकिन इन्हें मिल गई सब्सिडी बीस रुपए की, तो ये अभी एलईडी इनको कितने की पड़ी, तीस रुपए की। तो अब ये इंडिया में इसको बेचने लगेंगे तीस रुपए पे, लेकिन अब भी इंडिया में तो पचास रुपए पे एलईडी बिक रही है, लेकिन ये तीस रुपए में क्यों बेच पा रहे हैं, क्योंकि इन्हें बीस रुपए की मिल रही है सब्सिडी।
तो इसमें तो इनका कोई नेगेटिव नहीं है। तो इसी चीज को लिए अगर कोई भी आपको बैक में कोई देश आपको सब्सिडी देता है, उस सब्सिडी के काउंटर में अगर आपको प्राइस लेके आना है तो उस पर हम लगा देते हैं countervailing duty, countervailing duty, बस इतना डिफरेंस है। काउंटरवेलिंग ड्यूटी जो है वो पॉजिटिव टर्म में यूज होती है कि कोई भी देश अपने जो मैन्युफैक्चर है उसको कुछ सब्सिडी प्रोवाइड करता है, तो उस सब्सिडी प्रोवाइड करने के चक्कर में वो गुड की प्राइस हो जाती है सस्ती, तो उस सस्ती प्राइस को अपने देश के प्राइस के बराबर लाने के लिए उस पर एक ड्यूटी लगाई जाती है, उसको हम बोल देते हैं काउंटरवेलिंग ड्यूटी। तो ये पूरी कहानी थी कस्टम ड्यूटी की, काउंटरवेलिंग ड्यूटी की, एंटी डंपिंग ड्यूटी की। अगर फिर भी आपको समझ में ना आया हो तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं इसको दोबारा एक्सप्लेन करने के लिए रेडी हूं। वैसे जहां तक मुझे लगता है समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं। Two more vaccine and a drug join India fight against Covid. तो दो और वैक्सीन का नाम बस आप याद रख लीजिए, कोर्बावैक्स, कोवोवैक्स और ये मोलनुपिराविर। ये बस मतलब यार रफली याद कर लीजिए, ऐसे वो पूछना नहीं वाला है तो इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं। बस ये तीन वैक्सीन, मतलब जो नई वैक्सीन अब ज्वाइन कर लिया, अभी तो दो ही तीन लग रही थी, एक तो लग रही थी हमारी कोविशील्ड लग रही है, एक हमें एक हमें कोवैक्सीन लग रही है। एक सेकेंड क्या हो गया, वन मिनट वन मिनट, एक सेकेंड भाई कुछ हैंग हो गया मेरा। हाँ, तो कोवैक्सीन लग रही है और एक हमारी लग रही है स्पुतनिक फाइव। ये तीन लग रही थी, अब ये तीन और जुड़ गई हैं, तो बस आपको इनका नाम याद होना चाहिए, इससे ज्यादा याद करने की कोई जरूरत नहीं है आपको। आगे चलते हैं। GI tag sought for Apatani textile product. तो ये जीआई टैग क्या होता है, ज्योग्राफिकल इंडिकेटर टैग होता है। अब ये याद रखिएगा, ये केवल अभी मतलब स्टार्टिंग फेज में, अभी जीआई टैग मिला नहीं है, अभी केवल स्टार्टिंग फेज में। कहां पर होता है ये, ये अरुणाचल प्रदेश की बात हो रही है, याद रखेंगे। मिलेगा तो इन लोगों को मिलेगा। अरुणाचल प्रदेश में किस चीज के लिए मांग रहे हैं, अपातानी टेक्सटाइल। ये एक अपातानी क्या है, ये अपातानी जो है कम्युनिटी है, एक ट्राइबल ग्रुप है, याद रखेंगे। तो वो लोग कुछ मैन्युफैक्चर करते हैं किसी टाइप की फैब्रिक, उसके लिए जीआई टैग की डिमांड हो रही है, अभी मिला नहीं है, याद रखिएगा मिला नहीं है। तो जब मिल जाएगा तब इसका आंसर लगाइएगा, अभी मत लगा के आइएगा। आगे चलते हैं। Missionaries of charity denied FCRA nod. तो ये क्या न्यूज़ थी कि जो वेस्ट बंगाल में कुछ मिशनरी का कोई एनजीओ चलता था तो उसको एफसीआरए नोड नहीं मिला, एफसीआरए से परमिशन नहीं मिली। तो इससे क्या मतलब है कि जो विदेशों से उनके पास फंडिंग आती थी अब वो नहीं आ पाएगी। अब आप लोग बोलेंगे सर ये फालतू न्यूज़ हमें क्यों पढ़ा रहे हो। फालतू न्यूज़ एज अ गवर्नमेंट के लिए हो सकती है, लेकिन जो पढ़ने वाले बच्चों के लिए उनके लिए टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है एफसीआरए। ये क्या बात है, एफसीआरए होता है फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट। याद रखेंगे एफसीआरए जो है वो एक्ट जो अभी इंडिया में चल रहा है वो 2010 वाला चल रहा है। ये किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है? सबसे पहले सवाल तो यही होता है, एमएचए के अंदर आता है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स में आता है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में नहीं आता है। बच्चे इसको गलत समझ लेते हैं कि पैसे का मामला है तो फाइनेंस होगा या आरबीआई होगा, तो गलत है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर आता है एफसीआरए। दूसरी बात इसमें क्या हुई है कि अगर कोई भी एनजीओ विदेश से फंड लेता है तो उसे एफसीआरए एक्ट के तहत उसे अपने आप को रजिस्टर कराना पड़ेगा इस एक्ट में एमएचए के द्वारा। तो याद रखेंगे कोई भी विदेशी फंड अगर आता है तो इस एनजीओ के किसी भी एनजीओ में तो उसको इस इस जो ये एम एच की एफ सी आर है, इसमें जाके अपना रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। पच्चीस हजार तक तो आप बिना रजिस्ट्रेशन के ले सकते हो फॉरेन कंट्रीब्यूशन से, लेकिन अगर आपके पास पच्चीस हजार से ज़्यादा पैसा बाहर से आता है तो बाबूजी जितने भी बच्चे हैं, अगर किसी ने ऐसा धोखाधड़ी चल रही है तो इसमें चुपचाप रजिस्ट्रेशन करा लो, नहीं तो फंस जाओगे। तो आप इसमें रजिस्ट्रेशन कराइए। दूसरा, इसमें एक चीज़ ये भी बोलिए कि ये जो वैलिडिटी आप जो रजिस्ट्रेशन कराओगे केवल पाँच साल के लिए वैलिड होगा, तो याद रखेंगे हर पाँच साल में दोबारा रजिस्ट्रेशन कराना होगा। ऐसा नहीं है कि एक बार आपने करा लिया जीवन भर आप बाहर से पैसा मंगा रहे हो, नहीं, हर पाँच साल में आपका रिव्यू होगा कि आप सही कर रहे हैं कि नहीं। और जितने भी एनजीओ हैं, जितनी भी चैरिटेबल हैं ये ऑर्गेनाइजेशन, इनको अपना बैंक अकाउंट खोलना पड़ेगा इन एसबीआई बैंक। एक ही शाखा है, न्यू दिल्ली की कोई शाखा है, बस आपको याद रखना है एक ही बैंक है, जो एसबीआई बैंक है उसमें सारी जितनी भी एनजीओ है उनको अपना अकाउंट खोलना पड़ेगा एसबीआई की इस न्यू दिल्ली की शाखा में। ये तीन मुख्य इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो इसमें आपको याद रखने हैं और इससे ज्यादा याद करने की कोई जरूरत नहीं है। आगे चलते हैं। Nagaland panel to look into AFSPA withdrawal, तो armed forces special power act, ये मैं कई बार आपको बता चुका हूँ, आज का सवाल भी इससे ही है। अभी ये बात हो रही है कि नागालैंड से इसको खत्म कर दो, तो एक आंसर तो आपको इसी में मिल गया कि नागालैंड में आफ्सपा लगा हुआ है। आज का सवाल ये है कि कितनी स्टेट्स में आफ्सपा लगा हुआ है, उनके आपको नाम भी बताने। टोटल कितनी स्टेट्स में armed forces special power act लगा हुआ है, उसके आपको नाम भी बताने हैं इन कमेंट सेक्शन। नागालैंड से हटाने की बात हो रही है तो इसके लिए एक पैनल का गठित हुआ है। तो देखिए इसका जब भी पैनल ये आंसर अपना दे देगा तब हम आपको इसका आगे की जानकारी देंगे। आज का बस आपका सवाल यही है कि कितने स्टेट्स में armed force special power act लगा हुआ है, आप सब बच्चे मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे भर भर के। आगे चलते हैं। India hand over food aid defence equipment to Mozambique. ऐसे सवाल बहुत पूछे जाते हैं बहुत ज़्यादा कि रिसेंटली इंडिया ने किस देश को असिस्टेंस दी है या हेल्प प्रोवाइड करी है, तो आपको याद रखना है इंडिया ने रिसेंटली जो एक मोजाम्बिक नेशन है उसको फूड भी दिया, डिफेंस इक्विपमेंट भी दिया। डिफेंस इक्विपमेंट में क्या दिया है, fast interceptor craft and other self defence equipment दिए। तो इतना याद नहीं रखना है, केवल कुछ डिफेंस के इक्विपमेंट दिए हैं और कुछ फूड एड दिया है। किसको दिया है, कंट्री को, अपना पड़ोसी नेशन है, अफ्रीकन नेशन है जिसका नाम है मोजाम्बिक। किसने हेल्प करी है, तो ये लेके गया था आईएनएस केसरी, याद रखेंगे आईएनएस केसरी सारा सामान लेके गया था, आपको इसका नाम भी याद होना चाहिए। और किस देश की हेल्प करी है, तो मोजाम्बिक। ऐसा नहीं है कि केवल इसी की हेल्प करी है, अभी पिछले साल हमने दो हज़ार बीस में ह्यूमैनिटेरियन मेडिकल असिस्टेंस हमने मालदीव्स को भी दिया है, मॉरिशस को भी दिया है, सेशल्स को भी दिया है, मेडागास्कर, कोमोरोस, इंक्लूडिंग इन सारे नेशंस का भी आप रफली नाम याद रखिएगा। लेकिन वो ऐसे एग्जाम में कैसे लिखा आएगा कि रिसेंटली हमने किसकी मदद करी है, तो रिसेंटली हम हमने मदद करी है मोजाम्बिक की, बस आपको इतना याद होना चाहिए। आगे चलते हैं। A telescope on mission mill voyage, तो ये क्या है, ये फेमस इसमें टेलीस्कोप की बात हो रही है, नाम याद रखेंगे जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप।
जेम्स वेब, इसका आपको नाम, नाम याद रखना है। जेम्स वेब कुछ नहीं थे, ये एक साइंटिस्ट थे नासा के, इनके नाम पे एक टेलीस्कोप का नाम रखा गया। ये टेलीस्कोप सबसे पहले बनता है कि बनाया किसने, तो याद रखेंगे तीन लोग हैं, एक तो नासा जो अमेरिका वाला, एक कनाडा की space agency plus European space agency, ये तीन लोगों ने मिलकर इसको बनाया गया था। इससे पहले जो, इससे पहले जो इसका मतलब हम बोल सकते हैं प्रेडिसर था, वो कौन था, वो था हबल टेलीस्कोप। याद रखेंगे हबल टेलीस्कोप था। अब हबल टेलीस्कोप जो है वो आउटडेटेड हो गया, इसी का ही नया वर्जन जो इन्होंने बनाया वो जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप बनाया। बस आपको इतना याद रखना है। दोनों में डिफरेंस क्या है, एक बात ये भी, इसको हमने भेजा गया, इसको भी हमने आ, मतलब ऊपर भेज दिया, अंतरिक्ष में भेज दिया। किस स्पेस रॉकेट से भेजा है, तो याद रखेंगे एरियन फाइव रॉकेट, याद रखेंगे एरियन फाइव रॉकेट से इसे हमने भेजा है। ये वर्ल्ड का सबसे मोस्ट पावरफुल स्पेस टेलीस्कोप है, आपको याद रखना है। बस एक चीज तो आपको याद रखनी है, ये हबल का अगली जनरेशन है, आपको एक ये याद रखना है। दोनों में डिफरेंस क्या था कि हबल टेलीस्कोप जो था वो घूमता रहता था इन आउटर ऑर्बिट, करीबन पाँच सौ सत्तर या छह सौ किलोमीटर ऊपर ये घूमता रहता था आउटर ऑर्बिट में। लेकिन जेम्स वेब जो स्पेस टेलीस्कोप है उसको हम फिक्स, फिक्स कर देंगे। कहां पे फिक्स कर देंगे, लैग्रेंज टू पॉइंट पे। ये लैग्रेंज टू पॉइंट क्या चीज है, ये लैग्रेंज टू पॉइंट एक ऐसा पॉइंट है जहां पे अर्थ, सन और मून जो है वो सेम साइड आ जाएगा, ताकि जो सन जो है वो उसको शील्ड प्रोवाइड कर सके। बस आपको इतना याद रखना है कि अर्थ, सन और मून जो है वो सारे एक साइड आ जाएंगे, ताकि ये जो हबल टेलीस्कोप है ये सबको एक साथ देख सके। ये हबल टेलीस्कोप का काम क्या है, ज्यादा से ज्यादा एक्सोप्लैनेट्स की खोज करो, एक्सोप्लैनेट जो अंतरिक्ष के जो प्लैनेट्स हैं उनकी खोज करने के लिए इसका बनाया गया है। कहां से लॉन्च हुआ है, तो Guiana space station, French Guiana, यहां से इसको लॉन्च किया गया है। किस स्पेस रॉकेट से, तो एरियाना फाइव से किया गया है। किसने बनाया था मैंने ये बता दिया। इसे कहां फिक्स कर रहे हैं, तो लैग्रेंज टू पॉइंट पे से फिक्स करना है। हबल को कहां फिक्स कर रहे थे, हबल को रोटेशन में ही डाल दिया था ऑर्बिट में छह सौ किलोमीटर ऊपर। तो जो भी इससे सवाल बन सकता था मैंने आपको सारा बता दिया है एक ही जगह। आपके लिए इतना ही इंपॉर्टेंट है, मैं अब उसकी आपको कंस्ट्रक्शन नहीं बता सकता कि उसका एक मिरर है, वो हेक्सागोनल शेप का है, इक्कीस डायमीटर का है, ये सब फालतू चीजें इसमें लिखी हुई है, लेकिन आपको पढ़ने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। आगे चलते हैं। तो आज की या कल की परसों की तीन न्यूज़ इतनी थी। आज कुछ अच्छा लगा मुझे लेक्चर बनाने में भी, आपको सुनने में भी मजा आएगा। मैं रोज पाँच मिनट का छः मिनट का लेक्चर बना देता हूँ, उसका कोई फायदा नहीं है। तो आज का लेक्चर मुझे अच्छा भी लगा और आपको सुनने में मजा आएगा। ये इंस्टाग्राम आईडी है, आप मेरे को चाहें तो फॉलो कर सकते हैं। Also follow Study Funda on Telegram, Instagram. यार प्लीज जिन्होंने भी सब्सक्राइब नहीं करा वो सब्सक्राइब कर लो, हमारे कम से कम एक लाख तो कर दो यार, मतलब हो ही नहीं पा रहा है पाँच छः साल से हम ऐसे, हम क्योंकि हम बोलते नहीं है सब्सक्राइब करने को तो लोग करते भी नहीं है, लेकिन अब एकदम एक हज़ार लोगों की कमी है, तो प्लीज़ जिसने भी नहीं करा प्लीज़ कर लीजिए और ऐसे ही आगे बढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए। Signing off today, take care, bye bye.